नमस्कार मित्रों, मैं अंकित पटेल स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel new academy में। आशा करते हैं कि आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। फ्रेंड, जैसा कि हम जो है विभिन्न प्रकार के चतुर्भुज का अध्ययन कर रहे हैं, उस क्रम में जो है अभी तक हमने चार चतुर्भुज को पढ़ लिया है: वर्ग, आयत, समलंब चतुर्भुज, सम चतुर्भुज, और आज जो है हम जो है समांतर चतुर्भुज का अध्ययन करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं कि समांतर चतुर्भुज किसे कहते हैं। वह चतुर्भुज जिसके आमने सामने की भुजाएं बराबर हों और क्या हों, समांतर हों, ठीक है, वह समचतुर्भुज होता है। समचतुर्भुज की एक प्रॉपर्टी और होती है कि उसके जो सम्मुख कोण होते हैं वो भी बराबर होते हैं और जो है विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। यहाँ आप देख पा रहे हैं कि इस चतुर्भुज का विकर्ण कौन है, एक विकर्ण BD है और एक विकर्ण क्या है, AC है। तो BD को AC समद्विभाजित करेगा, समद्विभाजित का मतलब दो भाग में बांट देगा, अर्थात एक भाग होगा BO, ठीक है, एक भाग होगा BO और दूसरा भाग होगा OD, और दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। इसी प्रकार जब जो है AC को BD काटेगा तो एक भाग जो होगा AO होगा, एक भाग OC होगा, दोनों बराबर होंगे। तो जो है समांतर चतुर्भुज का मतलब ये हुआ कि चारों भुजाएं आमने सामने की जो भुजाएं होती हैं वो बराबर होती हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं। सम्मुख कोण का मतलब कि कोण A बराबर कोण C और कोण B बराबर कोण D होगा, और विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करेंगे तो वह जो है क्या होगा, एक समांतर चतुर्भुज होगा। अब देखते हैं कि समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है। समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल के बारे में हम पढ़ते हैं, ठीक है। तो चतुर्भुज इसका क्षेत्रफल क्या होता है कि ये जो चतुर्भुज एक इसका जो विकर्ण बन रहा है, मतलब ये BD, तो BD जब विकर्ण हम खींच रहे हैं तो देखिए दो त्रिभुज बनेगा, एक ए बनेगा, ठीक है, और एक नीचे वाले बनेगा, मतलब एक त्रिभुज बनेगा ABD और एक त्रिभुज बनेगा BCD। तो इसमें से किसी एक चतुर्भुज का, एक त्रिभुज का हम क्या निकालेंगे, क्षेत्रफल, और उसका दोगुना कर देंगे तो पूरे चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकल जाएगा, ठीक है। एक चीज़ ये हो गया, ठीक है। तो इसमें यही चीज़ है कि देखिए दो गुणे त्रिभुज ABD या BCD, समझ गए। तो ये जब इसको जब काटेगा वही बनेगा, ठीक है, एक बनेगा ABD और BCD, ठीक है, एक तो ये हो गया। और दूसरा जब इधर से इसको काटेगा दूसरा जब इसको इधर से काटेगा तो क्या हो जाएगा, दो त्रिभुज तब भी बनेगा ADC और ABC। ठीक है, तो इसका चाहे जिसका निकाल के उसका दो गुना कर देंगे तो इसका चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकल जाएगा। और समांतर चतुर्भुज का परिमाप क्या होगा, परिमाप होता है, इसका परिमाप होगा जो है जब आमने सामने भुजाएं बराबर होती हैं, ठीक है, तो उसी का आमने सामने भुजाएं जोड़ के दो से गुणा कर दीजिए तो चारों भुजाएं का हो जाएगा परिमाप। ठीक है, तो ये हो गया। अब इसका देखते हैं समचतुर्भुज का कोई जो है प्रकार, समचतुर्भुज का एग्जाम्पल क्या गया है। तो इसका एग्जाम्पल होता है वर्ग, ठीक है, आयत और समचतुर्भुज इसके एग्जाम्पल होते हैं। ठीक है, तो ये हो गया आपका समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज से ऐसे कोई क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन प्रॉपर्टी में पूछ सकता है। आजकल स्टेटमेंट टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसमें पूछा जा सकता है। कल हम लोग क्या करेंगे कि अभी तक जितना हम लोग पढ़ें चतुर्भुज, वर्ग, आयत, समचतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज और समलंब चतुर्भुज, इन पांचों को एक जगह ग्राफ में इकट्ठा करके उनका जो है उनके गुण क्या क्या हैं, उसका परिमाप क्या है, उसका क्षेत्रफल क्या है, चारों का पांचों का एक जगह जो है चार्ट बना के इकट्ठे पढ़ेंगे तो दोनों सब में क्या क्या समानताएं हैं, असमानताएं हैं, जब एक जगह रहेगा तो कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, तो आइए अब देखते हैं। जैसा कि अभी हमने पढ़ा कि समांतर चतुर्भुज आयत उसका एक एग्जाम्पल है, तो देखते हैं आयत से एक बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है और इसी टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। ठीक है, जैसे एक आयताकार बाग की लंबाई एवं चौड़ाई क्रमशः कितना है, 40 मीटर और 30 मीटर है। इसके बाहर चारों ओर एक 10 मीटर चौड़ा रास्ता बनाया गया है, तो रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जब बाहर रास्ता बनेगा, ठीक है, जब बाहर रास्ता बनाया जाता है तो ये जो लंबाई दिया है जितना चौड़ा बनेगा वो उसमें जुड़ेगा। ठीक है, और जब अंदर रास्ता बनता है तो जितना लंबाई चौड़ाई दिया गया उसमें उसका दो गुना करके घटा देंगे। जैसे यहाँ पे क्या बन रहा है, बाहर बन रहा है, तो 40 में ये कितना मीटर बन रहा है, 10 मीटर, तो 40 में 20 जुड़ेगा 60 हो जाएगा, और 30 में भी 20 जुड़ेगा तो 50 हो जाएगा। तो मतलब बाहरी जो उसका एक आयताकार बनेगा उसका जो है लंबाई चौड़ाई हो जाएगा क्रमशः 40 में 20 जुड़ेगा 60 हो जाएगा और 30 में 20 जुड़ेगा 50 हो जाएगा। तो बाहर वाले का मतलब ये वाला जो पूरा बनेगा ये वाला, उसका जो हो जाएगा 50 गुणे 60। तो बाहर वाले में से जब अंदर वाले घटा देंगे तो ये वाले रास्ते का क्षेत्रफल निकल आएगा। रास्ता सबसे पहले समझिए क्या है, ये अपना हो जाएगा ये, मतलब ये जो है पहले ये अपना आयताकार वो है, आयताकार क्या है, बाग है ये वाला, ठीक है, ये आयताकार बाग है। अब इसके बाहर इतना ये वाला 10 मीटर, ये 10 मीटर, ये 10 मीटर, ये 10 मीटर बनाया जा रहा है, ठीक है। तो ये वाला जब बाहर वाला, ये वाला अब जो बाहर वाला बन रहा है आपका बाहर वाला, तो इतना जब बनाया जाएगा तो क्या हो जाएगा, तो ये वाला अपना बन जाएगा आयताकार अब, ठीक। तो हमको जो चाहिए क्या, हमको चाहिए रास्ते का क्षेत्रफल, अर्थात हमको जो क्षेत्रफल चाहिए ये वाला क्षेत्रफल चाहिए। कौन सा, ये वाला क्षेत्रफल चाहिए जिस पे हम जो है ये कलर कर रहे हैं, बस इतने का हमको क्षेत्रफल चाहिए। आप समझिएगा इस बात को कि हमको इसका क्षेत्रफल चाहिए। तो इसका क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, जब बड़े वाले में से, बड़े वाले आयताकार आयत में से छोटे वाले आयत का क्षेत्रफल घटा देंगे तो जो हमने अभी के कलर किया है उसका क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो बड़े वाले का क्षेत्रफल निकालने के लिए उसका लंबाई चौड़ाई पता होना चाहिए। तो इसका 40 तो था लेकिन 20 बढ़ गया, तो 60 गुणे 50 बड़े वाले का हो जाएगा। अंदर वाले का हमको पता है 40 गुणे 30, तो 60 गुणे 50 जब करेंगे आएगा 3000 मीटर स्क्वायर। और जो है जो अंदर वाला है उसका पता ही है 40 गुणे 30, तो बड़े वाले में से 3000 में से जब 1200 घटा देंगे तो जो है उसका क्षेत्रफल आ जाएगा 1800 वर्ग मीटर, ठीक है। इसी प्रकार अगर ये तो बाहर का बनाया था रास्ता, ठीक, अगर ये रास्ता अंदर बनता 10 मीटर, अगर ये रास्ता 10 मीटर अंदर बनाया जाता, ठीक है, जैसे बाहर ना बना के अंदर बनाया जाता तो क्या होता, तो 40 में से 20 घटता और 30 में से 20 घटता, ठीक है। तो फिर हो जाता उसका जब नया वाला बनता तो 20 और 10 का बनता। आइए देखते हैं उसको। आगे है ये वही सेम क्वेश्चन है, बस इसमें क्या कर रहा है, अंदर बनाया जा रहा है। एक आयताकार बाग की लंबाई चौड़ाई क्रमशः 40 और 30 मीटर है, चारों तरफ एक 10 मीटर चौड़ा रास्ता अंदर बनाया गया है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, वहाँ पे बाहर था, यहाँ पे क्या है, अंदर है, ठीक है, वहाँ बाहर था, यहाँ पे अंदर बनाया जा रहा है, तो अंदर में क्या होगा, घटेगा। तो रास्ते का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पे ऐसा फिगर बनेगा, आप लोग ध्यान दीजिएगा। पहले क्या था, 40 था और 30 था, जब अंदर 10 बनाया जा रहा है 10-10 मीटर का, तो 40 में से 20 घट जाएगा, ठीक है, और 30 में से 20 घटेगा तो ये हो जाएगा। तो अब क्या करेंगे, तो जब बाहर वाला है, बाहर वाला वही होगा जो हमारा पहले का था, अंदर वाला घट जाएगा, तो बाहर वाले बड़े वाले का क्या हो जाएगा, बड़े वाले का हो जाएगा 40 गुणे 30, ठीक है, तो हो जाएगा 1200 मीटर स्क्वायर, और छोटे वाले का हो जाएगा 200, तो 1200 में से 200 घटा देंगे तो 1000 मीटर स्क्वायर क्या हो जाएगा, रास्ते का क्षेत्रफल, जो एक छायांकित भाग है उसका क्षेत्रफल हो जाएगा 1000 मीटर।
ठीक है मित्रों, तो आप लोग इसको समझिएगा, इसी टाइप के क्वेश्चन आएंगे, सेम यही आएगा क्वेश्चन, केवल हो सकता है डिजिट चेंज है। ठीक है, इसी टाइप का क्वेश्चन आएगा। और या तो इसमें से ये पूछता है कि एक वर्ग का जो है भुजा इतना है, भुजा को 20% बढ़ा दिया गया तो क्षेत्रफल में क्या परिवर्तन होगा, वो हम तब पढ़ेंगे जब हम लोग जो है परसेंटेज पढ़ेंगे, तो उसमें ये टाइप का क्वेश्चन कर लेंगे, तो हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। मतलब इस टाइप का वो समझ लीजिए परसेंटेज का ही क्वेश्चन है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। ठीक है, वीडियो को पूरा देखने के लिए आप लोगों का बहुत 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 धन्यवाद। कल मिलते हैं, इसका एक अच्छा सा जो है इन्हें पांचों का कंपेयर करके कल पढ़ेंगे। ठीक है, ठीक है, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।